Faridabad sector 12 DC मुख्यालय पर आज DC यशपाल यादव ने प्रेस वार्ता को संबोधित किया। वार्ता के दौरान पत्रकारों को संबोधित करते हुए उपायुक्त यशपाल यादव ने लोगों से अपील की कि वो panchayat की जमीन पर अवैध अतिक्रमण न करें, अन्यथा उचित कार्रवाई होगी। उन्होंने बताया कि panchayat की जमीन से आवास हटाने की मोहलत दी जाएगी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि लोग एसडीएम कोर्ट में इसकी शिकायत कर सकते हैं। ऐसे काफी मामलों को वहां निपटाया गया है। वहीं प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई आयुष्मान भारत की प्रक्रिया के बारे में वार्ता में संक्षिप्त जानकारी दी गई। इस बाबत लोग अपना गोल्डन कार्ड इशू करवा लें ताकि प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई ayushman bharat yojna का आम जन लाभ ले सके, जिससे उन्हें स्वास्थ्य सेवाएं लेने में भी कोई परेशानी नहीं होगी।
आज दो महत्वपूर्ण विषय थे कम से कम जिनके ऊपर हमने बात की है। सबसे पहले तो इस देश के अंदर सभी लोग स्वस्थ रहें, ऐसा सरकार की तरफ से, माननीय प्रधानमंत्री की तरफ से एक स्वास्थ्य संबंधी स्कीम जारी की गई थी आयुष्मान भारत। उसके बारे में बताया गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को गोल्डन कार्ड के लिए एनरोलमेंट अपना करवा लेना चाहिए और एनरोलमेंट किस तरह से करवा सकते हैं उसकी पूरी प्रक्रिया यहाँ पर बताई गई है। एक ये महत्वपूर्ण विषय है। दूसरा एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय था जिसके अंदर ज़मीनों के अंदर जो अतिक्रमण होता है और विशेष तौर पर जो panchayat की ज़मीनें हैं जिनके ऊपर अतिक्रमण होता है, उनको अतिक्रमण मुक्त करने का अभियान हम चला रहे हैं। पंजाब village common land act के तहत ये शक्तियाँ जो एसडीएम्स होते हैं एसी फर्स्ट ग्रेड के तौर पर उनके अंदर निर्धारित होती हैं और वो उनके खिलाफ फैसला दे सकते हैं। मैं आप लोगों के माध्यम से उन सब लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि जिन्होंने भी panchayat की ज़मीनों पर कब्जा कर रखा है उनके खिलाफ क्रिमिनल कंप्लेंट दर्ज होंगी और उसमें 2 साल तक की सज़ा का प्रावधान है। आज तक शायद इस तरह का कभी कार्रवाई नहीं की गई है, लेकिन उनके खिलाफ आगे अगर अतिक्रमण करते हैं, अतिक्रमण करके बैठे हुए हैं तो उनके खिलाफ इस तरह की कार्रवाइयाँ होंगी। तो मेरी उनसे बड़ी विनम्र प्रार्थना है कि आप अपने कब्जे को मुक्त करके ज़मीनें panchayat को वापस लौटा दें, क्योंकि अगर एसी फर्स्ट ग्रेड ने उसका एक बार निर्णय कर दिया और वो फाइनलाइज हो गया तो आपके खिलाफ निश्चित तौर पर क्रिमिनल कंप्लेंट दायर होंगी।